जय सिरी कृष्णा हरी विष्णू की जय नमस्कार आप सभी का मेरे चैनल में हार्दिक अभुनंदन है स्वागत है आईए सुनते हैं माग महातम सुलाहवा अध्याय सिरी नरायन बोले हे महा प्राग्य हे नारद बालमी की रिसी ने जो परम अध्भुत चरित्र द्रिंध धन्वा राजा से कहा उस चरित्र को मैं कहता हूँ तुम सुनो बालमी की रिसी बोले हे ड्रिंध धन्वा हे महाराज हमारे बचन को सुनिए गरूर जी ने के सव भगवान की अग्या से इस प्रकार ब्राह्मन स्रेष्ट से कहा गरूर जी बोले हे दीजी सेष्ट तुमको साथ जनम तक पुत्र को सुख नहीं है यह जो वह बचन हरी भग पुत्र दूंगा हे तपोधन हमारे अंस से तुमको पुत्र होगा जिस पुत्र से गोमति के साथ तुम मनोड़त को प्राप्त करोगे किन्तु उस पुत्र से होने वाला दुख तुम दोनों को अवास्य होगा दी जिसा दुरलम तुम धन्य हो जो तुम्हारी बुधी हरी भगवान में हुई हरी भक्ती सकाम हो उत्वा निस्तकाम हो हरी भगवान दोनों ही पिरिये हैं मनुस्यक का सरीर जल के बुन्द बुन्द के समान छंच में नास होने वाला है उस सरीर को प्राप्त कर जो हिर्दे म हरी चरनों का चिंतन करता है वह धन्य है इस अत्यांत दूस्तर स्रंसार में तारने वाले हरी भगवान के अलामा दूसरा और कोई नहीं यह हरी भगवान की ही किरपा है मैंने तुमको पुत्र दिया मन में सिरी हरी को धारन पूर्भक शुख पूर्भक विचार और उदासीन भाव से संसार के सुखों को भोगे। बालमेकी रोशी बोले गॉतमी और सुदेव दोनों इस्तरी पुरुश के देखते देखते उत्मवर को दे कर उसी समय गरूर पर्सवार होकर भगवान हरी सिग्र ही वेकूंट को चले गए। सुदेव सर्मा भी इस्तरी के साथ अपने मन के अनुसार पुत्र रूप वर को पाकर अपने घर को आया और उतम गिरहास्त आश्रम के सुख को भोगने लगा कुछ समय भीतने के बाद गोत्मी को गर्भ है रहा और दसम महीना प्राप्त होने पर गर्भ पूर्ण हुआ प्रस्तुती काल आने पगोत्मी ने उतम पुत्र पैदा किया और पुत्र होने पर सुदेव सर्मा बहुत प्रसन हुआ स्रेष्ट ब्राहमन को बुला कर जात कर्म संसकार किया और अच्छी तरह अशनान कर ब्राह्मन स्रेश्ट सुदेव सर्मा ने उन ब्राह्मनों को बहुत दान दिया ब्राह्मन और स्वजनों के साथ बुद्धिमान सुदेव सर्मा ने नाम करन संसकार किया किरपालु गरूर जी ने प्रेम से यह पुत्र हुआ था सरत का लिंग चंद्रमा के समान उदय को प्राप्ति जस्वी यह सुक के सिद्रिस है इसलिए मेरा यह प्रिय पुत्र सुक देव नाम वाला हो माता के मन को अनन्द देने वाला वह पुत्र पिता के मनुड़तोक के साथ साथ शुकल पक्ष के चंद्रमा के समान बढ़ने लगा पिता ने हर्च के साथ है उपनयन संसकार कर गायत्री मंत्र का उपदेश दिया बादवह बालक वेद अरंभ संसकार को प्राप्त कर ब्रह्माचार्य वरत में इस्तित हुआ उस ब्रह्माचार्य के तेज से युक्त बालक सक अच्छात दूसरे सुर्य के समान सोभित हुआ बुद्धी सागर उस बालक ने वेद का अध्यान प्रारंभ किया उस गुरु वत्सल बालक ने सद बुद्धी से अपने गुरु को प्रसन किया और गुरु के एक बार कहने मात्र से समस्त बिद्या को प्राप्त किया बालमे पर नाम किया अर्ध पाद आदि से विधी पुर्वक उन देवल मुनी की पुजा की और महात्मा देवल के लिए आसन दिया अतित्य जश्वनी देवदर्शन देवल रिशी उस आसन पर बैठ गए बाद अपने चर्णों पर बालक को गिरे हुए देखकर देवल रिशी बोले देवल मुनी बोले अहो हे सुदे तुम धन्य हो तुम्हारे उपर भगवान प्रसन हुए क्योंकि तुमने दुडलव सुन्दर स्रेष्ट पुरुत्र को प्राप्त किया है ऐसा विनित बुधिमान बोले में चतूर वेद पाठी और सिल्वान पुत्र कभी भी किसी के यहा नहीं देखा हे पुत्र यहा या ओ तुम्हारे हात में यह कौतुक क्या देखता हूं सुन्दर छतर दो चामळ यवरेखा के साथ कमल जानू तक लटकने वाले हाथी के सुन्द के समानी तुम्हारे हाथ है कान तक फैले हुए विशाल लाल नेत्र शरील गोल आकार का तिरवली से युक्त पेट है इस परकार उस बालक के विशे में कहकर उस ब्रहमन को उतक निंठक देखकर देवल रिशी फिर बोले अहो हे सुदेव यह तुम्हारा लड़का गुनों का समुंद है कंधा और कोह का संधी अस्थान गुड़ है संग के समान उतार चड़ाओ युक्त गला वाला चिनकन टेरे सीर के वाले बाल वाला उची छाती लंबी गरदन बराबर कान बैल के समान कंधा इस तरह समस्त लस्नों से युक्त यह पुत्र श्रिष्ट भाग का निधी है एक बहुत बड़ा दोस है जिससे सब ब्यार्थ हो गया इस परकार यह कह कर सीर कापते हुए दिर खिस्वास लेकर देवल मुनी बोले प्रथम आयू की परिक्षा करना बाद लक्षनों को कहना चाहिए आयू से हीन बालक के लक्षनों का क्या प्रियोजन है है सुदेव यह तुम्हारा लड़का बारहवे बर्स में डूब कर मर जाएगा इसे से तुम मन में सुक नहीं करना अवस्य होने वाला नी संदे होकर ही रहता है मरना सस्त्र को आवसत देने के समान उसकी कोई प्रतिकिरिया नहीं है बालमुकी मुनी बोले देवल मुनी इस प्रकार कहक ब्रह्मा लोक चले गए और गौत्मी के साथ सुदेव ब्रहमन प्रिथमी पर गिर गया प्रिथमी पर प्रप्राद हुआ देवल रिषी के कहे हुए बचनों को असमरन कर चीरकाल तक बिलाप करने लगा बाद उसकी इस्त्री गौत्मी धर्याधारन करती हुई पुत्र का अपनी गोध में लेकर प्रथम प्रेम से पुत्र का मुख चुम्बन कर बाद पती से बोली गौत्मी बोली हेद्री राज होने वाली वस्तु में भाय नहीं करना चाहिए जो नहीं होने वाला है वह कभी नहीं होगा और जो होने वाला है वह होका रहेगा क्या राजा नल रामचेंद्र और युधिष्टिड दुख को प्राप्त नहीं हुए राजा पले भी बंधन को प्राप्त हुए यादव नास को प्राप्त हुए हिर्नयाक्ष कठिन वध को प्राप्त हुए वृत्या सुर्व भी मिर्तु को प्राप्त हुए सहसा अर्जुन का सिर कट गया रावन के भी उसी तरह सिर काटे गए है हे मुने भगवान रामचंदर भी बन में जाकर जानकी के विरह को प्राप्थ हुए राजर्शी परिछित भी ब्राह्मन से मिर्थुक को प्राप्थ हुए हे मुनिवर इस परकार जो होने वाला है वह अवस्य होता है इसलिए हे नाथ उठिये और सनातन हरी भगवान का भजन करिये जो समास्त जिवों के रक्षक है और मुक्षपद को देने वाले है बालमीकी रिशी बोले इस परकार सुदेव सर्मा ने अपने इस्तरी गोतमी के वचन को सुन कर स्वास्त को हो हिर्दे में हरी भगवान के चर्नों का ध्यान कर्म पुत्र से होने वाले सोक को जल्दी से त्याग दिया तो ये थी माग महातम सुलावा अध्याए आपको कैसी लगी अच्छी लगी तो इसे लाइक करें सेर करें कॉमेंट्स करें मेरे चैनल को सस्क्राइब करने के लिए सभी भक्त जन को कथा सुनने के लिए धन्यवाद सिरी हरी विश्णू जी की जय